Hello mommies, welcome my channel Pregnancy Help. My dear mommies, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर मॉमीज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी में आयरन का कितना बड़ा रोल है। जी हाँ, यदि आप iron deficiency हो जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपकी प्रेगनेंसी को क्रिटिकल बना सकता है। आयरन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके हीमोग्लोबिन के लिए, आपके ब्लड के लिए। तो इसलिए आप अपनी कंप्लीट प्रेगनेंसी में अपना चेकअप ज़रूर कराती रहें कि आपका हीमोग्लोबिन कितना है और अपने आयरन को कंप्लीट करें। यदि आप आयरन नहीं लेंगी तो आपके बच्चे को कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, आपकी डिलीवरी में भी कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। तो कुछ ऐसे फूड आइटम्स मैं आपको बताने वाली हूँ जो आप लेती हैं तो बहुत रैपिडली आपका आयरन बढ़ता है। अपने आयरन को आप इस तरीके से फुलफिल कर सकती हैं। देखिए, वैसे तो यदि जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, चेकअप कराने जाते हैं, तो डॉक्टर हमें बहुत सारे सप्लीमेंट्स लिखती हैं जिसमें आयरन है, जिंक है, फॉलिक एसिड है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, इससे रिलेटेड बहुत सारे सप्लीमेंट, सिरप वगैरह हमें डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आप ये पीजिए और जिससे कि आपका जो आयरन है वो ठीक बना रहेगा। लेकिन कभी-कभी बिजी शेड्यूल होने के कारण या फिर हमारी प्रेगनेंसी इतनी कॉम्प्लिकेटेड होती है कभी-कभी कुछ प्रेग्नेंट लेडी की कि वो कुछ भी टैबलेट वगैरह लेती है, सिरप वगैरह लेती है, उनको वॉमिट फील होता है, कुछ भी खाती हैं तब भी वॉमिट फील होता है। तो ऐसे में आप डाइट के थ्रू अपने आयरन की डेफिशिएंसी को फुलफिल कर सकती हैं। तो कौन से आइटम आप खा सकती हैं, फूड आइटम खा सकती हैं जो कि आपके जो प्रेगनेंसी में अगर आयरन की कमी है उसको कंप्लीट करेगा। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कद्दू के बीज। जी हाँ, कद्दू के बीज जो होते हैं वो अच्छी मात्रा में उनमें आयरन पाया जाता है। आयरन के साथ साथ उनमें मैग्नीशियम है, जिंक है, फॉस्फोरस है, ये सारी चीज़ें भी उसमें पाई जाती हैं। जी हाँ, तो आप कद्दू के बीज अपने डाइट में शामिल कर सकती हैं। कैसे खा सकती हैं आप इनको? सैलेड के साथ खा सकती हैं, आप इनको दही में डाल के खा सकती हैं, या आप नॉर्मली भी इनको किसी भी फॉर्म में खा सकती हैं। जो भी आपको फूड आइटम अच्छा लगता है उसमें आप इनको इंक्लूड करके खा सकते हैं। ये बहुत हेल्दी रहते हैं आपकी प्रेगनेंसी के लिए और यदि आपको आयरन की डेफिशिएंसी है तो वहाँ पर तो ये आपको बहुत ही अच्छा वाला बेनिफिट देने वाले हैं। तो आपको कद्दू के बीज ले लेने हैं। नंबर टू, हम बात करेंगे फलियाँ। जी हाँ, फलियाँ बहुत अच्छी सोर्सेज होती हैं आपके आयरन की। अगर सर्दियों के समय है तो आपको बहुत सारी हरी हरी फलियाँ मिल जाएंगी, जैसे आपकी जो हरी हरी, जैसे आपकी राजमा की है, ग्वार की फली है और बहुत सारी ऐसी फली हैं, सेम की फली है, इतनी सारी फलियां आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाएंगी और जो कि आप इनको खाते हो डेली डाइट में, इनकी सब्जी बना के खा सकते हो, इनको आप बॉयल करके खा सकते हो, आप इनको इनका सूप बनाकर भी खा सकते हो। मल्टीपल फलियां ले लीजिए, उनका आप चॉप करके सूप बना लीजिए, तो वहाँ पर भी ये फ़ायदा करती है। साथ ही साथ आप जैसे चने हैं, राजमा है, लोबिया है, ये आपको जो लोबिया है वो आपको सूखे फॉर्म में भी इसके दाने मिल जाएंगे और लोबिया की फली भी आपको मिल जाएंगी। तो अगर लोबिया की फली मिल जाती है तो वो भी आप खा सकते हैं। तो फलियों की सब्जी बहुत अच्छी सोर्स होती है आयरन के लिए, तो आप आयरन के लिए फलियां खा सकते हैं इनकी सब्जी बना के, ठीक है। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्ड हम बात करेंगे सूखे मेवे। जी हाँ, सूखे मेवे में भी बहुत अच्छी मात्रा में आयरन पाया जाता है, ठीक है, क्योंकि इनमें अच्छी मात्रा में शुगर लेवल होता है। तो आप जो भी सूखे मेवे जैसे ड्राई फ्रूट ले रहे हो, जैसे आलू बुखारा है, किशमिश है, मुनक्का
है, मुनक्का प्रेगनेंसी में कम ही खाना चाहिए क्योंकि इसकी जो तासीर है वो गर्म होती है। तो इस तरह के जो ड्राई फ्रूट हैं इनमें अच्छी मात्रा में विटामिन जो पोषक तत्व हैं वो पाए जाते हैं, आयरन अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो इनको यदि आप जैसे
कर्ड के साथ लेते हो, दही के साथ लेते हो, तो विटामिन सी के साथ आप यदि सूखे मेवे ले रहे हो, क्योंकि दही में अच्छी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, और जब आप ऐसा कॉम्बिनेशन बनाकर आप खाते हो, दही में सूखे मेवे डाल के खाते हो, तो उनका जो पोषक तत्व है, उनके जो पोषक तत्व हैं ड्राई फ्रूट के, वो आपको कंप्लीट मिलेंगे। उनका जो अवशोषण है आपके शरीर में वो अच्छा होगा, अच्छा ऑब्जर्वेशन होगा। तो आप जब भी ये इस तरह से कॉम्बिनेशन बना के खाओगे, ठीक है, तो आपके बॉडी में अच्छी मात्रा में आपको आयरन मिलेगा और इनका जो अवशोषण है वो भी आपके बॉडी में अच्छी तरह से होगा। तो आप सूखे मेवे भी आप दही में, जैसे मैंने बताया, आप इनका कॉम्बिनेशन बना के खाइए, तब ये ज़्यादा फ़ायदा करेंगे। तो इस तरीके से आप खा सकती हैं। नेक्स्ट बात हम करेंगे लीन मीट के बारे में। जी हाँ, लीन मीट भी बहुत अच्छी होती है यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं और आपको चाहिए कि आपको अच्छी मात्रा में आयरन हो। देखिए, आयरन की डेफिशिएंसी से बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती हैं, आपके बॉडी में हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता, और जब आपकी डिलीवरी होती है और हीमोग्लोबिन का लेवल कम है तो डॉक्टर आपकी डिलीवरी नॉर्मल नहीं करा सकते हैं। तो बहुत ज़रूरी है आयरन लेना अपनी डाइट में। तो उसका एक अच्छा सोर्स लीन मीट भी है, अगर आप खाते हैं तो ये आप खा सकते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है, अच्छी मात्रा में, और मैं आपको कहूँगी कि आप ये लीजिए। आप हफ्ते में दो बार या एक बार इसको ले सकती हैं, अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकती हैं यदि आपको iron deficiency है। इसके साथ ग्रीन वेजिटेबल्स, जी हाँ, ग्रीन वेजिटेबल एक अच्छा सोर्स है। आप हरे पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक है, आप बथुआ है, मेथी है, ये सारी चीज़ें आप ले सकती हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जो भी आप ये हरी पत्तेदार सब्जियां बना रहे हो वो आप खाइए। जो लोहे के बर्तन होते हैं, जैसे लोहे की कढ़ाई, उसमें बनाकर आप खाइए तो आपको अच्छा आयरन मिलेगा। मुझे मेरी प्रेगनेंसी थी, उसमें मुझे सेकंड टाइम में जब मेरा सेकंड डिलीवरी थी तो मुझे iron deficiency थी, हीमोग्लोबिन मेरा बहुत कम था। तब डॉक्टर ने मुझे सजेस्ट किया था कि आप जो भी ये हरी पत्तेदार सब्जियाँ बना रहे हो और ये फलियाँ, फलियों की सब्जियों और हरी पत्तेदार सब्जियों के लिए डॉक्टर ने मुझे काफ़ी सजेस्ट किया था कि आप यही खाते रहिए, हफ्ते में दो तीन बार आप हरी पत्तेदार सब्जियों और ये फलियाँ आप कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में बनाकर खाइए, आपका अच्छे से आयरन है वो अच्छे से आपकी बॉडी में बन जाएगा। तो अगर आप नहीं खाते हो तो लास्ट टाइम में क्या होता है कि जैसे आपके पूरा टाइम निकल गया, नाइन्थ मंथ रनिंग है और फिर भी हीमोग्लोबिन अच्छा नहीं है, आठवां महीना नौवां महीना हीमोग्लोबिन आपका अच्छा नहीं है, आयरन की डिफिशियंसी है, तब डायरेक्ट आयरन की बोतल चढ़ाई जाती हैं पेशेंट को। तो कोशिश करें कि आप उन सब चीज़ों से बचें। आप जितना हो सकता है आप आयरन ऐसी सब्जी लें जिसमें आपको आयरन अच्छा मिल जाए, जैसे जैसे कि मैंने आपको बताया कद्दू के बीज हैं, लीन मीट है, सूखे मेवे हैं, तो ये सारी चीज़ें आप डाइट में आप इंक्लूड कर लीजिए। मैं आपको श्योरली बोल रही हूँ कि आपको कोई भी सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने फर्स्ट ट्राइमेस्टर से ये चीज़ें चालू कर दीजिए। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि आपका हीमोग्लोबिन कम है बहुत ज़्यादा, तो आप अपने फर्स्ट ट्राइमेस्टर से चालू कर सकते हैं, ठीक है। तो जिससे ये भी जो कमियां हैं आपकी नहीं होंगी और आपकी जो प्रेगनेंसी है वो हेल्दी रहेगी, आपको अलग से कोई सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए पर्सनली मैंने एक चीज़ फील करी है, जो आयरन की बॉटल चढ़ती हैं आपकी बॉडी में, तो जो आयरन ज़्यादा एकदम एकदम बॉडी में जाता है तो उससे मुझे ऐसा पर्सनली फील होता है कि बच्चे का जो कलर है वो भी थोड़ा सा डार्क हो जाता है, ठीक है। मैं इसके लिए श्योर नहीं हूँ, बट ऐसा होने के चांसेस रहते हैं। तो आप ऐसा करिए कि आप जितना हो सकता है कि आप जो हरी पत्तेदार सब्जियां जो कि मैंने बताई वो आप धीरे धीरे खाइए, शायद उससे नहीं फ़र्क पड़ेगा। लेकिन डायरेक्ट जब बोतल चढ़ाई जाती है, एक दो चढ़ा दी जाती हैं, तो उससे ऐसा पॉसिबिलिटी रहती है, ठीक है। मैं श्योर नहीं हूँ बट हाँ ऐसा हो सकता है। तो आप कोशिश करें कि आप अच्छे से अपनी डाइट को इम्प्रूव करें और आयरन की डेफिशिएंसी ना होने दें। Thank you mommies. ऐसी ही जानकारी के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। Bye bye.